So hello and welcome back to my channel entertainment की पाठशाला। सो, आज जो एग्ज़ाम था वो 2016 वाले का एग्ज़ाम था CMA INTER का कॉस्ट एंड एफएम, जो कि ये एक ऐसा पेपर था जिसमें मुझे लगता है कि 100% स्टूडेंट डर के गए होंगे, क्योंकि लास्ट दो टर्म से जो पेपर आ रहा है ना वो पूरा छक्के छुड़ा दे रहा है। बट इस बार जो पेपर आया है ना बहुत ही डिसेंट सा आया है, कुछ भी उतना टफ वगैरह कुछ भी नहीं है, ठीक है ना। तो चलो हम आंसर डिस्कस करते हैं एमसीक्यू का, ऑब्जेक्टिव का, ठीक है ना। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या था तुम्हारा, यहाँ पे क्वेश्चन था which of the following accountings, which of the following accounting helps the organisation in proper delegation of authority, ठीक है ना। तो इसका जो आंसर होगा ना मैनेजमेंट अकाउंटिंग होगा। आप एडवांटेज ऑफ मैनेजमेंट अकाउंटिंग अपने बुक में देखोगे तो आपको ये मिल जाएगा, ठीक है ना। तो वन का सी मैनेजमेंट अकाउंटिंग है। अब आते हैं टू। टू बड़ा ही ईजी था, जहाँ पे हमको नेट प्रॉफिट पूछ रहा है कितना है। तो नेट प्रॉफिट कैसे निकलेगा, मार्जिन ऑफ सेफ्टी का फॉर्मूला क्या होता है, प्रॉफिट बाय पीवी रेशियो, ठीक है। बट मार्जिन ऑफ सेफ्टी किस, किस मार्जिन ऑफ सेफ्टी यहाँ पे फोर्टी परसेंट दिया हुआ है, फोर्टी परसेंट किसका होता है, ऑब्वियसली हम लोग को पता है सेल का होता है। तो सेल कितना है पचास, पचास का फोर्टी परसेंट कितना होता है ट्वेंटी लैक्स। तो ट्वेंटी लैक्स किसके बराबर है, प्रॉफिट बाय पीवी रेशियो। तो प्रॉफिट हमको निकालना है तो नीचे पीवी रेशियो दिया हुआ है फिफ्टी परसेंट, पीवी रेशियो को उस साइड भेजोगे तो fifty percent into twenty lakh करोगे तो आ जाएगा टेन लाख। इसका आंसर क्या हो जाएगा, टू का वन टेन लाख, ठीक है। थ्री आता है, थ्री का जो आंसर है ना बजटेड प्रोडक्शन कितना होगा, वो होगा दस हज़ार यूनिट। दस हज़ार यूनिट लेके तुम सम्स बनाओ, ठीक है, आ जाएगा। क्योंकि fix, fix overhead volume variance का फॉर्मूला क्या होता है, actual unit minus budgeted unit into standard, standard per unit, ठीक है ना, स्टैंडर्ड कॉस्ट पर यूनिट। तो एक्चुअल यूनिट कितना है, एक्चुअल यूनिट यहाँ पे दिया हुआ है नौ हज़ार, और बजटेड कितना हम माने, ऑप्शन से ही मान लो दस हज़ार, नौ हज़ार माइनस दस, दस हज़ार कितना होता है, एक हज़ार नेगेटिव में इंटू करना है स्टैंडर्ड कॉस्ट, स्टैंडर्ड कॉस्ट कितना है पाँच रुपया, तो पाँच हज़ार आ रहा है एज पर क्वेश्चन, तो यही आंसर होगा थ्री का बी, दस हज़ार यूनिट्स। फोर का हमको पता नहीं क्वेश्चन सही लगा नहीं, क्या नाइन्टी परसेंट लर्निंग रेट है तो फिर नेक्स्ट वाला जो सेकंड यूनिट बनता है, जैसे कि डबलिंग करते हैं हम लोग तो लर्निंग रेट भी अप्लाई होता है, तो एक से दूसरा बना रहा है तो होना चाहिए, बट, uh, क्वेश्चन में हमको एरर लग रहा है, ठीक है, तो उस पर बात नहीं करते। फाइव का बात करते हैं, ट्रांसफर प्राइस और normally set for obviously intermediate product होता है, ठीक है ना। Transfer price normally, normally hundred percent नहीं होता है, बट नॉर्मली इंटरमीडिएट जो process A process B type वाला जो होता है, इंटरमीडिएट थोड़ा सा बना है दूसरे प्रोसेस में लग रहा है तो भेज दो वहीं पे, उस टाइप का प्रोडक्ट में नॉर्मली होता है। अब बात करते हैं six number, Z B B zero base budgeting किस में यूज़ होता है, more, more suitably, more suitably applicable to, इसका आंसर होगा D number, discretion, discretionary cost area, ठीक है ना, डिस्क्रिशनरी कॉस्ट एरिया। क्लियर हुआ, सिक्स का डी होगा। और कोई भी अपने से एजम्पशन मत लेना कि इसका ये राइट है इसका वो राइट है, बुक देखना, ठीक है, प्रॉपर बुक देखना, बुक में तुम्हारा सब कुछ, सब कुछ बुक से आया हुआ है, ठीक है ना। तो कोई हम चीज़ उल-, उल्टा फुल्टा नहीं बोल रहे, बुक्स में देख लेना, ठीक है ना। बुक का एमसीक्यू नहीं, बुक का थियोरेटिकल से देख लेना, तुमको मिल जाएगा। बीच बीच से क्वेश्चन दिए हुए हैं यहाँ पे।
चलो हम बात करते हैं match the column. Match the column में देखो सबसे पहला क्वेश्चन था एंगल ऑफ इंसिडेंट का आंसर क्या, एंगल ऑफ इंसिडेंट का आंसर होगा option number C, indicator of profit earning capacity of the firm over break even sales. दो number performance budget, performance budget क्या होता है, D number responsibility of various level of management is pre determine in terms of output, ठीक है, टू का डी। थ्री का गैंग वेरिएंस, गैंग वेरिएंस कोई थोड़ा सा पढ़ा होगा तो लेबर से रिलेटेड है तो लेबर वहाँ पे मिल जा रहा है वर्कर, तो थ्री का A. Four number Boston consulting group को भी एक्सपीरियंस का टर्म देते हैं तो उसका आंसर जो होगा फोर का ई होगा, एक्सपीरियंस कर्व। अब आते हैं ट्रू फॉल्स में। ट्रू फॉल्स में सबसे पहले बोल रहा है जब इफ जब ओपनिंग और क्लोजिंग कुछ होगा ही नहीं, स्टॉक होगा ही नहीं, तब ऑब्वियसली एब्जॉर्प्शन और मार्जिनल, मार्जिनल कॉस्टिंग का जो भी होगा सब कुछ इक्वल होगा प्रॉफिट, क्योंकि उसमें दोनों में डिफरेंस एक ही वजह से आता है, क्लोजिंग स्टॉक का ट्रीटमेंट की वजह से और ओपनिंग स्टॉक का ट्रीटमेंट की वजह से। तो अगर वो रहेगा नहीं तो दोनों का प्रॉफिट सेम आएगा, तो ट्रू लिखा, ठीक है। अब आज सेकंड वाला, सेकंड वाला भी ट्रू होगा। थर्ड वाला क्या बोला, बजट मैनुअल में क्या बोला, budget manual is a document regarding how actual expenditure will be compare with budgeted expenditure, obviously no. Four बोल रहा है contribution can be increase either by selling price per unit, हाँ सेलिंग प्राइस से बढ़ाओगे तो कंट्रीब्यूशन बढ़ जाएगा क्योंकि वेरिएबल कॉस्ट तो सेम ही रहेगा तो बढ़ जाएगा ना, और या फिर वेरिएबल कॉस्ट कम कर दोगे या फिर दोनों चीज़ कम, दोनों चीज़ करोगे तो हो जाएगा, ऑब्वियसली ये ट्रू है, ठीक है, क्लियर हो गया। अब आते हैं मैनेजमेंट अकाउंटिंग, ये सॉरी फाइनेंशियल मैनेजमेंट के एमसीक्यू पे। सबसे पहला बोल रहा था, ये थोड़ा ट्रिकी नहीं बोल सकते, जो पढ़ा होगा उसी वही कर पाया होगा कि क्या है clienteling effect is associate with which model, ठीक है ना। तो ये आंसर होगा इसका M M model, Modi Modigliani Miller model, ठीक है ना। उसके बाद बात कर सेकंड वाला बोलता है the relationship between the seller of the goods and financial firm is best by best explain by which of the following. इसका आंसर होगा बी नंबर, फैक्टरिंग होगा, फैक्टरिंग हंड्रेड परसेंट ट्रू। थ्री नंबर बड़ा ही ईजी था, जहाँ पे हमको स्टॉक निकालने बोलता है और क्विक रेशियो दिया। क्विक रेशियो पता होगा तुमको, current asset minus stock divided by current liability होता है, ठीक है, equal to one, one point eight by one दिया हुआ, सॉल्व करोगे आंसर आ जाएगा तुम्हारा चार लाख स्टॉक का वैल्यू। क्लियर हुआ। अब आता है फोर नंबर। फोर नंबर बोलता है Boney limited has paid dividend, paid लिखा हुआ है यहाँ पे, paid, paid to be paid नहीं है, पेड लिखा मतलब ये डी जीरो है, डी वन नहीं है, तो यहाँ से डी वन तो ठीक है। और हमको क्या निकालने बोला, cost of equity. Cost of equity as per growth model क्या होता है, D one by P zero plus G. D one कितना होगा, डी वन हमको निकालना पड़ेगा रुपीज़ थ्री का plus rupees three plus ten percent, मतलब थ्री पॉइंट थ्री हो गया मेरा D one divide by P zero, मतलब आज का मार्केट प्राइस सिक्सटी कर दिए, जो आंसर आया उसमें प्लस करना है फिफ्टीन, ये प्लस करना है कितना, ग्रोथ कितना है टेन, टेन परसेंट मतलब कि इसको जीरो पॉइंट वन लिखना है, तो आंसर आपका आ जाएगा, क्या आ जाएगा फोर का भी फिफ्टीन पॉइंट फाइव परसेंट।
फाइव का बात करते हैं, फाइव में सिंपली बोल रहा है कि प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स दिया। प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स तुमको निकालना है, तुमको अगर, अ, कैपिटल बजटिंग बेसिक सम्स भी किए होगे तो प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स निकालने आ जाता होगा कि क्या करते हैं हम लोग, cash inflow, present value of cash inflow divided by present value of cash outflow करते हैं, जो आता है वही मेरा प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स होता है। यहाँ पर दिया हुआ है वो वैल्यू और प्रोजेक्ट और इनफ्लो क्या है, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लो दिया हुआ है thirty three seven zero five zero. इसको अगर हम डिवाइड करते हैं वन पॉइंट जीरो फाइव से तो मेरा आ जाएगा out cost of the project. Cost ही तो मेरा आउटफ्लो है ना, जो मेरा प्रोजेक्ट का कॉस्ट है वही आउटफ्लो है, तो वही निकालने बोला है। तो simply three three seven zero five zero से डिवाइड कर देंगे, डिवाइड करेंगे वन पॉइंट जीरो फाइव से तो आ जाएगा मेरा तीन लाख इक्कीस हज़ार। यही मेरा क्या है, मेरा आउटफ्लो है। अब फाइव सिक्स नंबर सिंपली बोल रहा है कि इश्यू ऑफ शेयर के ऑब्वियसली फाइनेंसिंग एक्टिविटी है, ऑप्शन नंबर सी। अब बात करते हैं मैच द कॉलम. सबसे पहला स्टॉक स्प्लिट, स्टॉक स्प्लिट का आंसर होगा D number, regulate the price of share. फिर बात करते हैं C number, two number sweat, sweat equity share का आंसर क्या होगा, C number intellectual property, property rights. फिर तीन नंबर क्वेश्चन क्या है, वेंचर कैपिटल। वेंचर कैपिटल का आंसर क्या होगा, B number commercialise unproven technology. और फाइनली मोदिग्लियानी मिलर हाइपोथेसिस क्या है, इसका आंसर होगा E number theory of capital structure. Finally आप बात करते हैं true false last four, liquidity ratio of a company helps in determining cash position, नहीं, cash flow determine the cash position of a company, तो ये फॉल्स होगा। सेकंड वाला बोलता है फ्यूचर एक्सपेक्टेड प्रॉफिट, इसका आंसर होगा ट्रू। थ्री नंबर बोल रहा है कि डिविडेंड पर शेयर कांस्टेंट रहेगा और market price of the share declines करेगा, तो dividend yield ratio will increase, obviously increase. अगर हम एग्जांपल देके समझाएं तो तुम रिलेट कर पाओ। डिविडेंड यील्ड का फॉर्मूला क्या है, dividend per share divided by market per share, ठीक है। मान लो आज का मार्केट प्राइस सौ है और डिविडेंड हम देते हैं दस रुपया, ठीक है, तो डिविडेंड यील्ड कितना आ गया, दस परसेंट आ गया, टेन बाई हंड्रेड, ठीक है। अब बोलता है इस क्वेश्चन में बोलता है डिविडेंड सेम रहेगा, मतलब दस रुपये ही रहेगा, लेकिन मार्केट प्राइस कम कर, मार्केट प्राइस को चलो पचास कर दो, तो दस बाई पचास करेंगे तो कितना आएगा, ट्वेंटी परसेंट आएगा ना डिविडेंड यील्ड। तो डिविडेंड यील्ड तो बढ़ गया ना मार्केट प्राइस कम होने से, इसलिए क्या होगा, ट्रू होगा। Four number venture capital is a form of equity financing for high risk high reward, obviously ये ट्रू, ठीक है। सारा चीज़ डिस्कस कर दिया, हर एक चीज़ राइट है। एक क्वेश्चन में हम बता दिया कि हमको वो वाला जो लर्निंग कर्व वाला उसको छोड़ के बाकी सब चीज़ आपका सब कुछ सही है, ठीक है ना। और किसी को कॉन्ट्राडिक्ट लगे तो आप कमेंट में बता देना। अब वीडियो को शेयर, चैनल को सब्सक्राइब डेफिनेटली करना। हर एक सब्जेक्ट का सोल्यूशन, वो भी फुल सोल्यूशन भी आएगा, बट एग्जाम होने तक वेट कर लो पूरा, ठीक है ना। So thank you so much.